हेलो।
जी, शारिक साहब क्या हाल-चाल?
जी, ठीक है, मैं मुस्लिम हूँ।
आप मुस्लिम हैं, हमें पता है आप मुस्लिम हैं।
हमें पता है।
हुँ। <chuckles> जी, मैं मानता हूँ अल्लाह एक है, आप मानते हैं क्या?
सर क्यों मानते हैं अल्लाह एक है?
क्यों आप नहीं मानते हैं?
सर, मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्यों मानते हैं?
मैं क्यों मानता हूँ वो तो मैं बता दूँगा, आप नहीं मानते हैं क्या?
नहीं, मुझे इस बात से फ़र्क ही नहीं पड़ता अल्लाह एक है या दो है। मुझे बताओ कि मुझे क्यों फ़र्क पड़ना चाहिए इस बात से कि अल्लाह एक है, दो है, अनेक है, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा मेरी ज़िंदगी में?
जी, इससे बहुत फ़र्क पड़ता है।
क्या फ़र्क पड़ेगा मेरी ज़िंदगी में, सोसाइटी में क्या फ़र्क पड़ेगा कि भाई अल्लाह एक हो या अनेक हो, क्या फ़र्क पड़ेगा वो ज़रा बता दो। 3 चीज़ बता दो।
जिस ज़िंदगी आज जिस ज़िंदगी सोसाइटी का बात कर रहे हो, ये तो कुछ भी नहीं है।
हाँ।
ये तो ये सब तो अल्लाह ने बनाया है ना, मरने के बाद का असल ज़िंदगी है। तो आपको उसके बारे में तो सोचना चाहिए ना।
मतलब इस ज़िंदगी यार मतलब इस ज़िंदगी में आप कोई एक ऐसी बात नहीं बता सकते, जिससे मेरी ज़िंदगी में या सोसाइटी में फ़र्क पड़े कि अल्लाह एक है, दो है या अनेक है।
जी, ये मैं मानता हूँ आपकी बात। लेकिन मैं अगली ज़िंदगी की बात कर रहा हूँ ना।
अरे! गुलाब भेजो यार।
जी, मैं आपकी बात को मानता हूँ।
गुलाब भेजो भाई के लिए। <laughs>
क्या बोला मैंने मिस कर दिया?
मोमिन हो तुम। ये कह रहा है कि ये बात को मेरी मानता ही है कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ज़िंदगी में किसी की कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अ, वो ये माने कि अल्लाह एक है, मतलब वो अनेक माने, एक माने, दो माने, तीन माने, उससे किसी की लाइफ़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई नुकसान फ़ायदा उसका कुछ नहीं है।
अच्छा। सही।
ये भाई ने बता दिया है, इसकी वजह से मैंने कहा कि यार इतना मोमिन सच्चाई से बात करे तो उसके लिए तो एक गुलाब तो फिर आप क्यों चाहते हैं कि मैं मानूँ अल्लाह एक है?
जी। लेकिन इसका इस इस लेकिन इसका फ़र्क मरने के बाद मरने के बाद पड़ता है ना। जी, अल्लाह एक है
अच्छा, मरने के बाद ज़िंदगी होती है?
हाँ, होती है क्योंकि ऐसे ही तो हम थोड़ी ना दुनिया में आ गए हैं।
साबित कर दे, मैं आज से मानना शुरू कर दूँगा।
क्या होता है उस ज़िंदगी में?
जी। जो किताबों में लिखा है Quran में, वो होता है लेकिन Quran पे हम अभी नहीं आएँगे।
सर कि
Quran पे अभी नहीं आएँगे हम।
सर, किताब में अगर लिखा हुआ है सुन तो भाई, किताब में कोई किताब में अगर लिखा हुआ है कि घोड़ा उड़ता है, तो मान लोगे?
पहले पहले जी। नहीं, इसीलिए तो मैं पूछ रहा हूँ, आप बताइए कि आप मानते हैं अल्लाह है या भगवान है, कुछ है, आप मानते हैं?
भाई तुम बताओ, अपना बताओ।
आप नहीं बताओगे इसका मतलब या फिर आपको पता नहीं है।
भाई मैं तो तब बताऊँ ना जब मेरी ज़िंदगी में कोई फ़र्क पड़े, आपने खुद कहा कि कोई ऐसा रीज़न नहीं है कि मैं इस बात पे गौर-ओ-फ़िक्र करूँ कि अल्लाह एक है, अनेक है अ, है भी क्या नहीं है, आपने खुद कहा। तो मेरे को क्या फ़र्क पड़ता है?
जी, ये तो मैं
मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
ओह! तो आप सीधे बोल दीजिए मुझे अल्लाह से कोई लेना-देना नहीं है।
आप बता दो लेना देना क्यों रखूँ मैं?
अपने हाँ, अपने बनाने वाले से आपको कुछ लेना-देना नहीं है।
भाई कुछ रीजन तो बताओ कि क्यों रखूँ, है भी क्या नहीं है वो मैं क्यों जानूं? अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं अभी अल्लाह को पुकारूं सच्चे दिल से एकदम, ठीक है? अभी मेरे पास है एक भाई ने मुझे अभी एक मोबाइल गिफ्ट किया था, सैमसंग का एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा, ठीक है?
जी, जी।
उससे पहले मैं जो भी मेरे को लगभग गिफ्ट विफ्ट अगर मिलता है तो मैं बता देता हूँ लोगों को नॉर्मली, ऐसा नहीं सब बताया लेकिन नॉर्मली मैं बता देता हूँ। लोगों को पता है इससे पहले किसी ने मेरे को जो है वो आईफोन 15 प्रो मैक्स गिफ्ट किया था, ठीक है? अभी एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा भाई मेरा दूसरा वाला वन प्लस का स्टोरेज जो है ऑलमोस्ट फुल हो गया था, तो भाई ने कहा कि मेरे पास एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा पड़ा है, मैं मोबाइल नया ले रहा हूँ आईफोन, ये आप ले लो, तो उन्होंने मेरे को दे दिया। अच्छा अभी अगर मैं, अब दोनों पुराना है, एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा के बाद तो तुम्हारा अभी एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा चल रहा है, और वो आईफोन में तो अभी आ, क्या कहते हैं <laughs> ये कैसा सवाल है
<laughs>
हिबा गिफ्ट नहीं बताएगा। <laughs> ये खतरनाक था गुरु। तो अब एस ट्वेंटी टू के बाद तो तुम्हारा एस ट्वेंटी थ्री और एस ट्वेंटी फोर अभी चल रहा है, और आईफोन में चल रहा है सिक्सटीन प्रो मैक्स। मतलब मैं अभी आ, अप अपडेटेड नहीं, अपग्रेडेड मेरे पास नहीं है, आउटडेटेड मोबाइल मैं यूज कर रहा हूं। अभी एक बात बता मेरे को, अगर मैं अल्लाह से अभी एकदम सच्चे दिल से, एकदम सच्चे दिल से दुआ करूं कि ए अल्लाह मुझे अभी गैबी तौर पे, ए अल्लाह मौजे के तौर पे, ए अल्लाह करामत के तौर पे, मेरे अल्लाह, मेरे एक अल्लाह, मेरे सातवें आसमान के ऊपर अर्श पे मुस्तवी हुए अल्लाह, ए पीडोफाइल नबी के अल्लाह, तो मुझे अभी इसी वक्त दो मिनट के अंदर आईफोन 16 प्रो मैक्स एक दे दे, एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा प्रो जो भी है उसका, या वो फोल्ड वाला मोबाइल दे दे, ए अल्लाह ये कर दे।
जी।
अगर मैं इस तरीके से अभी अगर दिल से दुआ मांगू तो क्या आपका अल्लाह मुझे आईफोन 16 प्रो मैक्स दे सकता है?
आप कितने भी दिल से माँगो दुआ, एक सिक्का नहीं मिलेगा आपको, अल्लाह की तरफ से डायरेक्टली।
Thank you so much. तो बोलो मैं अल्लाह को क्यों मानूं फिर?
जी, तो मैं क्या
ना मेरी ज़िंदगी में फ़र्क पड़ रहा है।
मैं बता रहा हूँ ना, आपको एक बार सोचना चाहिए। जी, आप पूछ रहे हैं ना बोलो अल्लाह को क्यों मानो मैं बता रहा हूँ। आपको एक बार सोचना चाहिए, ये दुनिया है, ये इंसान है, ये सब अल्लाह ने ऐसे ही तो क मान लो को अल्लाह को आप नहीं मानते, कोई तो बनाया है ना?
हाँ, बोला। हाँ। हाँ। नहीं, भाई हो सकता बनाया।
जिसने भी बनाया वो ऐसे ही तो नहीं बना दिया ना? बि- बिना किसी कारण के तो नहीं बनाया ना?
भाई मैं कह रहा हूँ हो सक सुन मेरी बात।
हो सकता है।
हो सकता अरे सुन तो सही अभी सवाल जब किया है तो। हो सकता है कोई बनाया है किसी खुदा ने, हो सकता है किसी ने नहीं बनाया अपने आप आ गई हो, ठीक है?
ठीक है। अपने आप का कोई सवाल ही नहीं आता है यहाँ पे।
मुझे अच्छा अपने आप कोई चीज़ नहीं आ सकती?
नहीं।
ओके, अल्लाह अपने आप कैसे आया ये बता?
जी, ये आपका सवाल सही है, तो ये आपको इसका जवाब मिल जाएगा जब आप मर जाओगे, अल्लाह से पूछ लीजिएगा वो कैसे हमेशा से है।
<coughs> बताओ अल्लाह अपने आप कैसे आया? अगर कोई चीज़ अपने आप नहीं आ सकती, तो अल्लाह अपने आप कैसे आया?
अल्लाह अपने आप कैसे आया ये कोई नहीं बता सकता है, हम हैं इसका सबूत है कि हमारा बनाने वाला है।
यार ये तो गलत बात है ना कि जब आपने एक आर्गुमेंट सेट किया कि कोई भी चीज़ अपने आप नहीं आ सकती, तो ये सवाल फिर हम अल्लाह के ऊपर भी करेंगे, अल्लाह अपने आप कैसे आ गया?
अल्लाह है ना, है उसका तो इनकार नहीं ना कर सकते। आप ये सवाल पूछ सकते हो अल्लाह से क्या हाँ, हाँ, तभी तो मैं कह रहा हूँ मेरा बनाने वाला भी है।
भाई है तो तू भी। तो किसने कहा आपको अल्लाह ने बनाया?
और अ जी, आप पहले कहो तो हाँ, अल्लाह है। फिर मैं आगे बताऊँगा ना आपको।
मैं भाई तू साबित कर। पहले तो मुझे ये साबित कर
ज़बरदस्ती है।
जी।
पहले तो मुझे तू ये साबित कर अ, शारिक कि मुझे क्यों जानना है कि अल्लाह है क्या नहीं है? उसका जवाब तूने अभी तक नहीं दिया है। ये तो तेरा सेकंड सवाल है कि अल्लाह है क्या नहीं है, वो तू साबित करेगा। पहले ये तूने साबित नहीं किया कि मैं क्यों जानूँ अल्लाह है क्या नहीं है?
आपको ये जानना चाहिए कि आप क्यों हो? आप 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 अपनी मर्ज़ी से तो दुनिया में नहीं आए हो, आप अपनी मर्ज़ी से तो नहीं आए हो दुनिया में।
क्यों जानूँ? अरे क्यों?
आपको इस दुनिया में इतना तकलीफ़ से ज़िंदगी गुज़ारना पड़ रहा है, आपको तो सोचना चाहिए मैं क्यों आ गया दुनिया में?
एक रीज़न तो जानूँ मैं।
कौन भेज दिया मुझे दुनिया में?
नहीं, क्यों जानूँ मैं?
ये तो सोचना चाहिए।
क्यों जानूँ?
जी, अगर आप नहीं जानना चाहते हैं, तो उसकी सज़ा आपको तो बाद में मिल ही जाएगा।
हुँ। अरे भाई मेरे को एक अच्छी वजह तो बता दे कि मैं जानने की कोशिश करूँ। ऐसी सज़ा बिना कोई यानी आप कोई मेरे को एक अच्छा आर्गुमेंट भी नहीं दे रहे कि मुझे क्यों जानना चाहिए और उसके बावजूद आप मेरे को सज़ा देना आपका अल्लाह सज़ा देना चाहता है। कुछ रीज़न तो ब बताओ कि मैं क्यों जानूँ?
देखिए, आप देख रहे जै- जैसा कि आप देख रहे हैं कि बाकी लोग आप चलो आप कह रहे हैं कि मैं क्यों जानूँ? तो आप बाकी लोगों को तो देख रहे हैं ना कि वो अल्लाह को मानते हैं, वो islam पे चल रहा है।
हुँ।
आप बाकी को तो देखते हैं ना, आपको थोड़ा बहुत जानना चाहिए ना आखिर वो क्यों islam पे है?
अच्छा एक बात
क्यों islam को फ़ॉलो कर रहा है?
साहिल आप पानी पी लें।
अच्छा एक बात बता
शारिक भाई आप हमें ब ये बताएँ कि हम क्यों माने आपके अल्लाह को? आप इसके बारे में हमें पॉइंट्स बताएँ।
आप मेरे अल्लाह को मत मानिए ना, आप तो ये मानिए कि हाँ, कोई है जिसने हम सबको या दुनिया को बनाया है। ये सब ऐसे ही तो
तो कोई तो
तो ऐसा मैं
खुद ब खुद नहीं हो रहा
होगा
अगर अल्लाह के
ना।
बट अल्लाह नहीं हो सकता।
सिवा 1 मिनट 1 मिनट, नहीं 1 मिनट 1 मिनट। अगर मैं अल्लाह के सिवा अगर अ, श्री राम के बारे में ये मानूँ कि श्री राम जी ने अ, ये पूरी सृष्टि की रचना की है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना फिर?
नहीं, कोई नहीं है, कोई तो है ना जिसको आप मान रहे हैं।
हाँ, मैं अगर श्री राम को मानूँ कि श्री राम ही जो है वो असल परमात्मा है, उन्होंने ही स सृष्टि की रचना की है, उन्होंने ही हम सबको दुनिया में भेजा है, तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा ना फिर?
जी। जी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फिर अगला स अगला सवाल आएगा कि आखिर उसने ऐसा क्यों किया, क्यों दुनिया को बनाया और क्यों हमको पैदा किया उसने?
हुँ। मतलब अगर कोई कोई अगर श्री राम जी को भगवान माने तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट?
नहीं है, मतलब एक को तो भगवान मान रहा है ना।
तो फिर जन्नत मिल जाएगी उसको?
श्री राम को मानने से भगव अ, जन्नत नहीं मिलेगी, एक को तो मान रहा है ना किसी एक को।
हाँ, श्री राम को मान रहा है वो, तो उसको जन्नत मिलेगी?
फिर फिर हाँ, फिर फिर अगला सवाल आएगा ना, उसको सारे सवाल का जवाब लेना होगा ज़ ज़िंदगी में।
अच्छा मतलब सिर्फ़ अभी देखो पहले आपने ये कहा था कि खुदा है ये मानो, चाहे किसी को भी मान लो। अब जब मैंने ये एग्री कर लिया कि ठीक है, मैं श्री राम को मानता हूँ, अब तुम्हारा सवाल खत्म नहीं हो रहा है।
जी। और
अरे साहिल साहब इनको दूसरा जो दूसरा जो अरे 1 मिनट।
जी, अग असली खुदा कौन है यहाँ तक पहुँचना है मेन मकसद।
अरे रुक जा रुक जा 1 मिनट।
असली खुदा तक प
अरे रुक जा 1 मिनट। साहिल साहब इनका दूसरा क्वेश्चन इन्हीं से जवाब लो उसका। जो ये दूसरा क्वेश्चन अप अ, अपने पे डाल रहे हैं, इन इनसे जवाब लो।
क्या?
क्या है भई?
क्या स
हाँ। शहरयार क्या है तुम्हारा दूसरा सवाल?
जी, आपने बोल ठीक है, मैं देता हूँ। आप बोल रहे हैं कि चलो मैं मानता हूँ अल्लाह है, भगवान है, एक है। तो अब दूसरा सवाल ये है कि उसने कोई है श्री राम है चलिए।
नहीं, नहीं, अल्लाह नहीं है अल्लाह नहीं है भग हम किसी दूसरे भगवान को मानते हैं। हाँ।
हाँ। तो अब दूसरा सवाल ये आ गया कि अगर कोई है तो उसने आपको और आपके लिए इस दुनिया को क्यों बनाया? ये ये सवाल का जवाब आप दीजिए।
हाँ, बस यही सवाल आपसे है।
ये सवाल आप दीजिए।
यही सवाल आपसे है।
जी,
अरे यही सवाल
अच्छा,
हमारे पास तो इसका ज
आपसे है, इसका जवाब आपको देना है।
आपको क्यों बनाया?
आपके अल्लाह ने दुनिया क्यों बनाई और हम अ, आपको क्यों बनाया है?
अगर उसने बनाया है, उसने बनाकर हमें छोड़ दिया है या फिर उसने अपना मैसेज भी हमारे पास भेजा है या नहीं, ये देखना पड़ेगा।
क्यों बनाया? अरे क्यों बनाया?
ये देखना पड़ेगा। हाँ, वो तो जब उसका मैसेज हमारे पास आएगा तो ही पता चलेगा ना।
तो देख के बता। तो जब तेरे पास सवालों के खुद के सवालों के सुन मेरी बात, जब तू जिस अल्लाह को मनवाने आया है, उस पे अगर सवाल किया जाए और तुझे खुद नहीं मालूम है उसका जवाब, देखना पड़ेगा, तो भाई इधर आके दावत क्यों दे रहा है?
जी। जी, मुझे मालूम है, जवाब मालूम है। मुझे तो जवाब मालूम है।
बता अल्लाह ने दुनिया क्यों बनाई?
अल्लाह ने इबादत के लिए दुनिया बनाई, अपनी इबादत के लिए।
ओके, उससे अल्लाह को क्या मिला इबादत करवा के?
इबादत करवा के क्या मिला अल्लाह को?
हम्म।
जी, अल्लाह अल्लाह इंसाफ़ करने वाला है। अल्लाह इंसाफ़ करेगा अपने आप को अपने
अरे इंसाफ करे ना इंसाफ करे उससे बात नहीं है, अल्लाह को मिला क्या?
अल्लाह को सवाल का जवाब दो।
इसका जवाब दे।
एक मिनट मैं लिख लेता हूँ।
अल्लाह को कुछ भी फ़ायदा नहीं मिलेगा।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक एक मिनट यार एक मिनट एक थोड़ा सब्र कर।
अल्लाह को कुछ भी फ़ायदा नहीं मिलेगा, हमें फ़ायदा होगा हमें।
अभी तेरा मामला भी सेट कर दे। मैं थोड़ा खेलना चाह रहा था लेकिन अब अमित साहब ने बोला कि यार चलो <clears throat> इसको जो है डायरेक्ट ही पूछ अटैक कर दो। थोड़ा खेलेंगे। अल्लाह इबादत करवा के
करने करवाने के लिए पैदा किया है।
अल्लाह का क्या फ़ायदा? हाँ तो उसका क्या फ़ायदा?
अल्लाह का क्या फ़ायदा?
अल्लाह को क्या फ़ायदा?
अल्लाह को कुछ भी फ़ायदा नहीं है, एक हिसाब से देखा जाए
कुछ भी फ़ायदा नहीं है एक मिनट को
तो। जी।
अच्छा कोई अगर अल्लाह की इबादत ना करे तो उसको क्या नुकसान है?
उसको कुछ भी नुकसान नहीं है।
कोई नुकसान भी नहीं है। यानी अल्लाह जो है बेमतलब बेफायदा इस दुनिया को बना दिया फिर। इस बात से एग्री करते हो आप?
जी, हमारे लिए बनाया, हमारे लिए।
क्योंकि ना उसका फ़ायदा सुनो भाई उसका क्या मुझे हमारे लिए बनाया वो सवाल नहीं है।
हाँ।
उसका क्या फ़ायदा उसका क्या नुकसान या वो उसका क्या मतलब है? आपने कहा उसका फ़ायदा भी नहीं आपने कहा उसका नुकसान भी नहीं तो बेमतलब ही दुनिया बना दी।
हमारे लिए अब बना दिया है, तो अब उसको तो हम ये नहीं कह सकते क्यों बना दिया, नहीं बनाना चाहिए।
तो बेमतलब दुनिया बनाई आप अग्री करते हैं कि आपका अल्लाह बेमतलब दुनिया बना दिया उसका फ़ायदा नहीं उसका नुकसान नहीं उसके लिए कोई मतलब नहीं बनता।
अब बना दिया है तो अब अब अ अ, मैं हाँ, ठीक है, मैं बताता हूँ।
हाँ।
अब अल्लाह ने दुनिया बनाया और हमें उस दुनिया में फेंक दिया है बेमतलब, तो फिर भी तो हमें इस दुनिया से बाहर निकलना है ना किसी तरीके से सही सलामत।
मतलब ये फ़र्स्ट पॉइंट तो एग्री करते हो ना कि बेमतलब की दुनिया बनाई अल्लाह ने उसका कोई फ़ायदा नहीं नुकसान नहीं बेमतलब की दुनिया बनाई।
हाँ। उसका कोई फ़ायदा, उसका कोई नुकसान नहीं है।
लो भाई ओ भाई इसने ये भी अग्री कर लिया कि अल्लाह बेमतलब काम किया है दुनिया बना के। अल्लाह बेमतलब काम किया दुनिया बना के। और एक एक गुलाब भेजो यार। इसके अगर आलिम अगर इसको सुन रहे होंगे ना <laughs> इसकी
जी, सब मानते हैं अल्लाह ने अपने फ़ायदा और अपने नुकसान के लिए नहीं बनाया दुनिया, सब मानते हैं।
इसकी पिछवाड़ी लाल कर देंगे, तो भाई एक तो बेमतलब का जो काम करे
दुनिया का जितना इंसान है ना, सारे इंसान गुनाह करने लगे, सारे इंसान बलात्कार ब बलात्कारी पे उतर आए, फिर भी अल्लाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
भाई 1 मिनट 1 मिनट। यार 1 मिनट। 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट अभी इसको खत्म करते हैं पहले।
सब मानते हैं। जी, बोलिए, बोलिए, बोलिए।
आपने कहा अल्लाह बेमतलब काम किया दुनिया बना के, जो बेमतलब काम करे वो बेवकूफ होगा क्या नहीं होगा?
वो अल्लाह के इल्म में है, वो हमारे इल्म में है ही नहीं। जी, वो अल्लाह के इल्म में अल्लाह ने क्यों किया?
अरे भाई 1 मिनट, मैंने तो अल्लाह यार रुक, सब्र कर।
हमने अपने इल्म के हिसाब से कहा है।
जो बेमतलब काम करे वो बेवकूफ है क्या नहीं है?
जी, बोलिए।
वो अल्लाह है। बेवकूफ़ नहीं अल्लाह है।
जी, अगर इंसान कोई करता है तो वो है बेवकूफ़।
ओके और अगर खुदा करे तो?
फिर खुदा से पूछना पड़ेगा उसने क्यों किया है?
सबसे बड़ा बेवकूफ़।
एग्ज़ैक्टली तो पूछ के आओगे कभी पूछ के आके बताओगे?
जी, जब जब आप वहाँ उस वहाँ तक पहुँच जाओगे तभी पहुँच पूछोगे ना? अभी तो मरे नहीं हो, दुनिया में हो।
अरे वो तो तू साबित नहीं कर सकता। अभी तू पूछ के आके बताएगा कि ये बेवकूफ़ी वाली काम काम तूने क्यों किया अल्लाह?
मैं अल्लाह ने जब किया है तो अल्लाह तो अपना प्रॉफ़िट ही भेज रहा है ना, पैगम्बर को तो भेज रहा है ना अपने लिए मैसेज के लिए।
भाई पैगंबर को भेज रहा, नहीं भेज रहा है, वो बात ही नहीं है। उसने तो एग्री किया कि बेमतलब काम किया और बेमतलब काम करना ये बेवकूफ़ी होती है, ये पागलपन होता है।
1400 साल से
तो आपने तो खुद मान लिया कि आपका अल्लाह सुन तो सही शारिक।
बेमतलब काम करके अगर छोड़ देता ना फिर।
जब आपने इस बात को एग्री किया
बेमतलब नहीं है हम जब मैं बोल दिया हूँ कि इबादत के लिए पैदा किया है अ, इबादत
अरे बेवकूफ़ सुन ले। अरे बेवकूफ़ सुन ले
नहीं,
के लिए
सुन ले।
आपने अभी यहाँ पे कन्फर्म किया था कि अल्लाह ने बेमतलब किया है।
ठीक है सुना सुना। उसको कोई फ़ायदा, कोई नुकसान नहीं है, अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, इबादत से कोई फ़ायदा नुकसान नहीं है उसका।
तो बेमतलब का काम किया ना, बेमतलब का जो काम करे उसको बेवकूफ कहते हैं। तो आपका अल्लाह बेवकूफ भी निकला, आपका अल्लाह जो है वो त पागल भी निकला। तो भाई ऐसे बेवकूफ अल्लाह और बे पागल अल्लाह को प पागल खुदा को क्यों मान रहे हो आप? कोई अच्छा खुदा ढूँढो जो ना बेवकूफ हो, जो ना बेमतलब के काम करे।
जी। जी, ये आपको लग रहा है आपको लग रहा है। मैं तो कह रहा हूँ अल्लाह के इल्म में अल्लाह ने दुनिया क्यों बनाया?
मैंने साबित किया आपकी बातों से ही।
मेरे इल्म में है ही नहीं तो आप मेरी बातों से कैसे साबित करोगे?
भाई आपने अच्छा बताओ
मेरे इल्म में यही है कि अल्लाह को कोई फ़ायदा नहीं है, कोई नुकसान नहीं है दुनिया बनाने से।
शारिक शारिक, आपने ये आपने ये एग्री किया ना कि अल अ, अल्लाह बेमतलब उसने काम किया दुनिया बना के।
मेरे इल्म में ये है। उसको कोई फ़ायदा, कोई नुकसान नहीं है, ये मैं कह रहा
तो उसी को तो बेमतलब कहते हैं, आदमी कुछ भी काम करता है तो उसका या तो फ़ायदा होता है या नुकसान होता है। अगर उसका मकसद ही कुछ ना हो, उसका उसमें ना फ़ायदा हो, नुकसान हो, तो इसको बेमतलब का
उसका मकसद है उस उसका मकसद है उसका मकसद तो है,
क्या मकसद है वही
क्या?
उसने कह दिया ना, वो
तो पूछ रहे हैं।
क्या
अपनी इबादत के
अरे क्या मकसद है?
मकसद है उसका?
लिए पैदा किया है, अपनी इबादत के लिए।
क्या मकसद है वो बता अभी।
क्या मिला इबादत करवा के इबादत करवा के क्या मिला उसको?
कह तो रहा हूँ।
इबादत करवा के आपको फ़ायदा हुआ ना, आप इबादत करोगे तो आपको जन्नत मिलेगा।
मैं मेरी बात नहीं कर रहा, मैं अल्लाह की बात कर रहा हूँ, इबादत करके उसको क्या मिल रहा? इबादत करवा के।
उसको तो कुछ भी फ़ायदा नहीं है, मैं पहले ही बोल चुका हूँ।
तो यही तो बात फिर कह रहा हूँ कि उसका मकसद कोई काम का ही नहीं है। आपका जो भी मकसद होता है, उसमें फ़ायदा या नुकसान होता है।
हाँ, तो मैं आपका आपका नुकसान आप अपना फ़ायदा अपना नुकसान देखो ना, आप उसका मत देखो, आप अपना फ़ायदा, अपना नुकसान देखो।
नहीं, मुझे मुझ भाई, मैं ऐसे खुदा को तो मान ही नहीं सकता जो बेवकूफ़ और पागलगिरी करे, जो बेमकसद चीज़ों को बनाए। मैं ऐसे खुदा को नहीं मान सकता एटलीस्ट। आप अगर मुझे कन्विंस करना चाहते हैं कि आप मेरे खुदा को मानो, तो वो खुदा बेवकूफ़ नहीं होना चाहिए, वो खुदा पागल नहीं होना चाहिए, उसके काम बेवकूफ़ी वाले नहीं होने चाहिए।
जी, मैं तो
लेकिन यहाँ पे अभी साबित हुआ, आपसे पूछ के मैंने ये साबित किया कि आपका अल्लाह जो है वो बेवकूफ़ भी है, आपका अल्लाह जो है वो बेमतलब काम भी करता है। आपने कहा कि मेरे पास जो है वो कोई जवाब ही नहीं है। तो भाई ऐसे खुदा को मैं तो नहीं मान सकता। अगर आपको ऐसे बेवकूफ़ खुदा को मानना है, तो आपकी मर्ज़ी।
आप जैसा सोच के गुमराह हो रहे हो ना वै वैसा आपको नहीं सोचना चाहिए।
अच्छा, और एक एक चीज़ मैं एक सवाल करता हूँ आपसे, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट।
जी, पूछिए, पूछिए।
और एक सवाल करता हूँ, जो इटर्नल हो इटर्नल समझ में आता है?
नहीं, हिंदी कर दीजिए थोड़ा उर्दू।
यार इटर्नल को हिंदी में क्या बोलेंगे भाई लोग? जो हमेशा हमेशा रहे।
जो हमेशा रहे उम,
जो
हमेशा हमेशा रहता है वही।
जो हमेशा रहे।
कभी खत्म ही ना हो। जो हमेशा रहे, हमेशा हमेशा रहे, क्या आप उसको खुदा मानोगे या नहीं मानोगे? जो अनंत हो। अनंत।
हाँ, वो मानेंगे हम भी तो हैं। हम हमेशा से नहीं है लेकिन हमेशा तो रहेंगे ना।
हाँ जी। तो आप भी खुदा है मतलब।
जी।
फिर आप भी खुदा हो गए ना, आप अनंत है और अनंत जो है सिर्फ़ खुदा ही अनंत हो सकता है, इनफ़ाइनाइट हो सकता है।
बार-बार कॉल क्यों आ रहा है यार?
हमेशा हमेशा के लिए हो सकता है, तो फिर आप भी खुदा हो गए मेरे भाई। आप तो हिंदू बन गए फिर। अहम ब्रह्मास्मि का कॉन्सेप्ट है हिंदुइज़्म में कि आप खुदा के ही हिस्से हो और आप हमेशा हमेशा रहोगे, तो ये तो हिंदुइज़्म का कॉन्सेप्ट है, आप तो सनातनी बन गए। लो भाई, हमारे प्यारे भाई सनातनी बन गए, इनके लिए एक गुलाब फिर से भेजो। इन्होंने देखो मैं आपको अभी पूरी पूरा एक समरी दे देता हूँ। पहले तो इन्होंने कहा कि इनका वाला जो अल्लाह है वो बेमतलब का काम करता है, ना फ़ायदा है, ना नुकसान है, मतलब बेवकूफ़ है, बेमतलब का काम करता है। फिर इन्होंने ये भी माना कि ये इटर्नल है। ये अनंत है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट तो जो है इटर्नल जो है वो तो खुदा होता है, तो ये खुद भी खुदा है, भगवान है ये। यार मैं तो आपको कांग्रेचुलेट करूँगा कि आप भगवान हो गए।
ये देखो कितने सारे भाग गया बे। <laughs> सनातनी बनाया, गुलाब तो लेके चले जाता।
अरे ड अरे डंगर है एक नंबर का। 3 घंटे बात करोगे उसके बाद में बोलेगा अल्लाह एक है, रसूल उसका अ, वो मोहम्मद उसका रसूल है।
नहीं, लेकिन अभी उसने कंफर्म किया ना कि ये अनंत है करके ये, ये इटरनल है कंफर्म किया ना उसने। तो इटरनल जो है खुदा इटरनल होता है ना, हमेशा-हमेशा तो खुदा रहता है।
हाँ, हाँ और
तो ये खुद भी एक खुदा है।
अल्लाह बेवकूफ़ है अल्लाह बेवकूफ़ है ये भी साबित कर दिया, अल्लाह बेमतलब के काम है ये भी साबित कर दिया।
हाँ। आ गया फिर से।
साहिल भाई
हाँ।
अ, फिर आ गया।
जी, जी, एलएलबी साहब।
साहिल भाई जब ऊपर वाले को अपनी इबादत ही करवानी थी तो जन्नत में ही बिठा के रखता ना, क्या जरूरत थी यहाँ भेजने की, वहीं पे बिठा के सबसे इबादत करवाता।
लेकिन भाई ये तो आपका एलएलबी साहब, ये तो आपका सेकंड सवाल है।
जन्नत में एक पेड़ था ना।
मैं सेकंड सवाल में तब बढ़ता हूँ जब पहले सही जवाब मिले।
हम्म। जी जी जी।
वो कराना ही क्यों चाहता था ये तो असल क्वेश्चन है ना भाई।
<laughs>
हेलो।
बाद में दूसरी बात है कि ठीक है, अगर मेरे को इबादत कराना है, तो मैं ऐसा प्रोडक्ट बनाऊँगा जो मेरी इबादत करे।
रोबोट बना के रख लेता 50-100 सामने बैठे-बैठे दिन भर इबादत करता।
हाँ, और थे भी तो सही, फरिश्ते जो है वो रोबोट तो थे, वो तो इबादत तो करते, अल्लाह की तस्बीह करते।
हाँ।
वो उसको इतना वो खुश नहीं हो रहा था उससे।
हुँ।
उसको वो कहते हैं ना घी हज़म नहीं होना। एक कहावत है ना घी हज़म नहीं होती, वैसा अल्लाह को वो हज़म नहीं हो रहा था कि फरिश्ते जो है मेरी इबादत करते हैं सिर्फ़।
<laughs>
उस असल में अगर लॉजिकली देखा जाए एलएलबी साहब, islam के कॉन्सेप्ट को अगर देखो और इसको लॉजिकली देखो, तो बात बिल्कुल ये साबित होती है कि अल्लाह बोर हो गया था अकेले-अकेले।
भाई वापस आ गए इनसे बात कर लें।
अरे अरे लेकिन अल्लाह अभी भी अकेला ही बैठा है ना, ऊपर 7वें आसमान
हाँ, बात करता हूँ।
भाई।
नहीं, अरे भाई अभी तो गेम देख यार अमित अभी तो गेम देख रहा है ना वो, कि विलन लोग हैं, कोई किसी बच्ची का रेप कर रहा है, कोई किसी को कत्ल कर रहा है, कोई किसी को धे धोखा दे रहा है।
पे तो अकेला ही बैठा है। गेम तो फिर अरे
तो उसको गेम देख रहा है, उसको मज़ा आ रहा है।
अल्लाह अल्लाह तो यार चक्री चक्री चढ़ गया है वो पहले आसमान पे घूमता रहता है, फरिश्ते देख रहे हैं गेम।
और साहिल भाई
हाँ, और वो तो अल्लाह तो है वो पहले आसमान पे भी आता है।
गोल-गोल घूमता रहता है बेचारा।
और ट्यूसडे और फ्राइडे को तो स्पेशली वो पहले आसमान पे आता है अल्लाह मियाँ, उसको ExMuslimSahil का भी देखना रहता है चैनल।
हेलो। हेलो।
नहीं, वो पहले आसमान से ये देखते रहता कि कोई तो मोमिन आके जो इनको हरा के जाए। <laughs>
हेलो।
हाँ भाई, शारिक साहब आप सनातनी बन गए, कांग्रेचुलेशन।
क्या आप लोग उसका इनकार कर रहे हो जिसने ज़मीन आसमान के बीच में र- रहने वाले सारे चीज़ों को पैदा किया है?
भाई मैं कह रहा हूँ आप ही भगवान है, आप ही खुदा है। आप इटर्नल है, इटर्नल है क्या नहीं आप?
नहीं, आप लोग इनकार कर रहे हो। जी, आप उसका इनकार कर रहे हो या नहीं? वो क्या बोले?
मैं बोल रहा हूँ कि आप ही खुदा है, आप इटर्नल है।
इंटरनल ये क्या होता है, खुदा?
अनंत, अनंत, हमेशा हमेशा रहने वाले।
हाँ, वो तो सब है। मैं ही नहीं आप भी हो।
तो आप ही भगवान है भाई, आप सनातनी बन गए।
आप जहन्नुम में रहे तो मैं कहीं आप नहीं तो।
क्यों? यार मखलूक तो खत्म हो जाती है, खुदा खत्म नहीं होता कभी।
खुदा ख़त्म नहीं होता, नहीं मख़लूक जो बन गया है इंसान वो कभी ख़त्म नहीं होगा।
तो फिर मखलूक भी खुदा हो गई फिर।
इंसान का ये जिस्म ख़त्म होगा।
हाफ खुदा मखलूक भी हो गई।
आप कह सकते हो।
Thank you. लो भाई, इसने अब तक के जितने इंसान दुनिया में आए हैं, अभी कितने दुनिया में कितने बिलियन लोग हैं यार टोटल? इन्होंने कहा सारे के सारे आधे खुदा है वो। भाई तुम islam से बाहर आ गए हो और तुम अ, सनातनी बन चुके हो प्यारे भाई, कांग्रेचुलेशन।
नहीं, ये आपका गलतफ़हमी है।
अच्छा एक बात बताओ कि क्या मुसलमान का ये कॉन्सेप्ट, islam का ये कॉन्सेप्ट है कि आप खुदा है?
मैं खुदा हूँ ये नहीं है, मेरे अंदर खुदा का कुछ ना कुछ है।
नहीं, नहीं, खुदा का कुछ ना कुछ नहीं। पहली बात तो islam का भी कॉन्सेप्ट नहीं है, खुदा का कुछ ना कुछ है। islam का कॉन्सेप्ट है कि मखलूक, खालिक और मखलूक दोनों अलग-अलग है।
आदम के अंदर जो अल्लाह ने अपनी रूह की फूँक आदम के अंदर आया है अल्लाह का
एक मिनट शारिक, पहली बात सुन लो। islam का जो कॉन्सेप्ट है बिल्कुल साफ है कि खालिक अलग है और मखलूक अलग है। खालिक जो है वो हमेशा, हमेशा, हमेशा रहने वाला है, ठीक है?
अलग तो है ही। और हमेशा क्यों है, ये भी तो है ना।
कि उसकी मखलूक जो है वो जी?
अल्लाह हमेशा से है और हमेशा रहेगा और हम हमेशा से नहीं है लेकिन हमेशा अब रहेंगे, जन्नत या जहन्नुम में।
हाँ, तो हाफ खुदा आप हो गए, तो islam के कॉन्सेप्ट के हिसाब से खुदा के अलावा कोई हाफ पाव, 1 ग्राम, 2 ग्राम खुदा नहीं होता है।
यार आप हाफ़ बोल रहे हो साहिल साहब, मैं बोल रहा हूँ ये खुदा से बड़ा 1 सेकंड अरे शारिक रुक जा यार, शारिक रुक जा।
ठीक, ये आप मान ये सारे मुसलमानों का अकीदा है। सारे मुसलमान का कहना है जन्नत हमेशा हमेशा
रुक जा यार 1 सेकंड। साहिल साहब आप इसको हाफ़ खुदा बोल रहे हो, मैं तो बोल रहा हूँ ये अल्लाह से बड़ा है। क्योंकि जन्नत में अल्लाह इसको अ, अपने हाथों से शराबू तो अ, पिलाएगा और ये पिएगा तो ये बड़ा है कि अल्लाह बड़ा है?
शराबन तहूरा। हुँ। वो तो ठीक है।
हाँ भाई।
शराबन तहूरा तो अल्लाह इसको पिलाएगा अपने हाथों से, लेकिन एटलीस्ट जो ये खुदा खुदा होने के लिए जो एग्री कर रहा है, इसके मुसलमान इसके ऊपर कुफ्र का फतवा ऑलरेडी लगा देंगे कि ये खुदा है,
तो अल्लाह तो बारटेंडर हो जाएगा फिर।
कोई नहीं लगा सकता भाई।
हाफ खुदा है।